तो क्या करो हुए भुले माम एकम शर्णब्रा, अहं तौम मैं तुझ को क्या कर दूँँगा सब ऑफे ब्यो, बहु बचन प्रयोंग किया है, ऑफे ब्यो पना फोगोदो बहु बशक्न barn, किया है अज़्गर की धया है तू आगया नहीं मरना जो किया तूने पाप और करेगा इतनी अप्छोडी तेना को मारेगा जिसने पाप होंगे मां सुचा हती तो करके ते मैं पवित्र कर दूँगा तुझे तू परवा नहीं कर तो गीता कहां से शुरू होई शर्णागती से कि में जोने से शर्णागती से और हमारे शरीमत भागवद इसे शर्णागती कि से शर्णागती से शर्णागतीय रदो शर्णागती से जनफ पहली स्टेज डवित पर जिश्वाधाय इसने मान प्रणे राग अनुराग भाव महवाव रूड अधिरूड मोधन मोवन माधन कुछ का भी बढ़न नहीं है एक मात्र केवल सर्णागती का बढ़नन है और श्रीमत धागवत जी में आध्योप्रांग इन सवों का बढ़नन किया है इसको सुनकर तो चतुरवेदी समाज अबहात रह गई महराजी का बिद्धुत पूर्ण प्रवचन को सुनकर कैसे कैसे महराजी का स्वागत हुआ हो स्वागत को के वले ये निगोडी आँखी देख स्पाइन आखों पर जीवन जीव नहीं है जो इसका बढ़न कर सकती हो बस उसको देखते ही रहे गए बना अर्थात महराजी की यही हम लोगों के लिए आगया है कि अपने श्रीमत भागत जी को खिरगयांगम करके और अपने खिरगयां में रख कर रोज उसका नित्यप्रती पाट करें महराजी कहते थे कि भागवाजी का एक इश्लोग, आधा इश्लोग, अगर आधा इश्लोग भी नहीं पढ़े डेली, तो आधे से भी आधा जो भागवाजी का इश्लोग पढ़ेगा नित्य प्रती, उसके लिए कोई बंधन कारत नहीं बनेंगे, अतहा अपने रूपान को हुआ अभी हमारे पूर वक्ता महोजए रूपान वशंव की व्याक्या बहर नन की कैसे रूपान को वशंव थे, कैसे क्या अपने महराजी से मेरा कैसा सम्भंध था, उसके बर नन करना तो इस जीवाह के लिए संभव नहीं है, हमेशे महराजी से अंतरंग बता, महाराजी को सबकुछ मैं सुन रही हूं कि महाराजी को ऐसे समाधी दीव मेरे महाराजी मुझे छोड़कर चले गए अभी भी आएंगे अभी दर्शन होएंगे महाराजी का ऐसा लग रहा है पता नहीं क्यों क्या वात है यह तो महाराजी जान सकते हैं तो मैं उस समय आई है तो महाराजी जूप में बैठे हुए थे तो मैंने महाराजी पूछा महाराजी आज अब कहां से आए हो माजी इसको सुनते एकदाम मुख्रित हो गए और बोले हम लोग आज जावर से श्री गोविंद कुंद जा रहे थे भागुर रीशी वहां यग कर रहे तो फ्री और मखन देने जा रहे थे श्री विश्वान रंदनी के साथ थे तो श्री किशोरी श्री महाराची ने देखा कि दानगाटी पे बहुत अच्छे फूल लगे हुए है था को दूनों में सुझ कुछ गुरुजी उसको चैन करें तो इती दिर में श्री किशोरी जी रूप से बोलें रूप रमार्ण कहां गई तो देखो वो महाराची वह रही है बस महाराची किशोरी जी कुछ सहन नहीं हुआ हूँ अभी नहीं चुनों बेब बाल में चुनेंगे हमारे साथ आ जो व महाराची का भाव था उस समय कहने का बहुत सारे भाव on にलोर ले रहे हैं लेकिन समय के-स पावधी के कारण अपने भावों को यहीं समा करते हूं हमारे बक्तीता कि अउप Kुछ हलका होगा और या कुछन को दुखी तूप दूदीया हो दुख दिया हो तो उसे अप लोग पर आप लोगों से यही प्रवाभ इच्छा मांगती हूं है कि मेरे महाराजी की प्रती जोश्रधा नहीं थी वो भी और हो जाए दरता से महाराजी की चर्णों को पकड़कर हम लोग जन्म जन्मांतरू की सेवा में लगे रहे हैं इनी बक्तिता के साथ अपने इनी शब्चा अभी अभी हम लोग ने स्रुवन किया गुरुजी का कितना सुन्दर भाव और निरंतरू रुपानों घुने में और राधाजी के किंकरी बनने में रागमाई भाक्ते का बर्नन करने में रस्कता के बर्नन करने में जो सित्य है से गिद्गविंदम की भुमिका में गुरुजी ने अपने भाव को बैक्त कर दिया जिसमें गुरुजी कहते हैं लिखते हैं कि राधाजी बिराहिनी उन्वादिनी है एकांत में निकुंज बन में या ब्रेंदा बन के किसी कुंज प्रदेश में बैठी हुए तो वहाँ कोई भी नहीं है स्यामसंदर तो मत्रा और मत्रा से दुआर का निकल गए तो राधा के बिराहिनी उन्वादिनी है कोई भी वहाँ नहीं है एक सखी वहाँ जाकर के बैठ गई चोणों के बाद और बड़े मीठी मीठी बातों में उनके खिदाय मिला का भाव से भाव का मिलाका बड़े पैथिकल मूद में बिराह संबेदना को बैंतर करती हुई राधा जी को सांतना दे रही है उनको खूर्स बना रही हैं तो उनको बैठी हुए है राधा जी के साथ बात कर रही है वो कौन है कि गुरुजी स्वयव है उनने लिखा आज उनकी अपनी लिखी हुई बात उने में करता है जब उनने अपनी भाव को बेखते के लिए इस प्रकास के लिए स्री राधा जी के नी जजन आज गुरुजी के भीषय में हम लोग अभी हमारे मद्ध में उपस्ते पहम पुजनिया स्री भक्ति विदातर सिधर माराजी और हमारे स्री रसानुंद प्रभू जो की हमेशा रस की बर्शा करते हैं और गुरुजी के मूह लगे हुए और देखकर के जीन को देखकर के आनंद में विभग है जाते हैं तो ऐसे हमारे स्री सिधर माराची है तो अब भी हमें कुछ सुनाएंगे गुरुजी के पुछ वांजरे पे ओ मैं ज्यानति मिराम धस्या ज्यानाजन शलाकया चक्सोर्न मिलितम जेना तस्मै स्री गुरवे नमहा गुरवे गौरचंद्राय राधिताय यस्तदाले क्रिष्नाय क्रिष्न भक्ताय तद भक्ताय नमो नमा वांचा कल्प दरुर भस्त क्रीपा सेंधो भैवच पतितानं पावनेभो बैस्न भेभो नमो नमा नमयं विष्न पादाय राधिताय ये प्रियात्मने स्री स्रिमाद भक्ति वेदांत नारायन इतिनामिने स्री क्रिष्न जैतन्न भ्रभुनित अनन्द स्री आद्वईद गदाधर स्री भसादी गवर भक्त व्रिंद वोला हरी क्रिष्न हरी क्रिष्न क्रिष्न हरी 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 राम हरी राम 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 हरे हरे नारायन घोस्वाई महराजी को चरणों सर्ज में स्रथा खुस्पांजले अर्बण करता हूँ उपस्ती अच्यतलाल भट्ट घोस्वाँ मीजी श्रेला अन्या अन्या तितन्दी पादगान 29-29 विसाभ़ी को चरणों में में अधधा जोग्य परनाम करता हूँ अभी साग हम लोग उने श्रीला गुरुजी की महिमा को विभिरना भक्तों को मुखार बिंद से विभिरना दिरिष्टी कौन से उनकी महिमा को हम लोग उस्रबन कर रहे थे कि जैसे हरी अनंता हरी कथा अनंता है उसी तरह एक सुध्धभवत्त का जो जीवन भी उसका हर जो पल है वो संपुर्न सिख्याम लग होता है इसलिए आप लोग उने स्रवन कर रहे ते महाराज जी की महिमा को हर दिरिष्टी कौन से कई से महिमा की कितने महिमा उनकी है कि ये महापुरुष्ट श्रीमान चैतन महापुरुष्ट जैसे चबी साल उमर में उनने सारे माया, ममता, मोहो को त्या करके श्रीमान महापुरुष्ट ने सन्यासिक रहन किया उसी तरह स्री महराज भी के जिए चबीस साल उमर में उन्हें जो जन्मा अईस्वर्जश रुतश्री भी रेदमान मतभुमा के जो चार चीज है जिसको पास में ये चार चीज केता उनको भगवत भक्ति करना बहूत कठीन है चार चीज नहीं कुंटी कहती हैं जिसको अंदर में कपल एक ही गून हो वो भगवान का भक्ति साहजम नहीं करता है लेकिन महाराजी जी जी एक और अंदर देखा जाए तो कैते ये छार गून का अंदर में परिपूर्न रूप में था कैते जन्म केते निकात जन्म कौन सा पूल में हुआ है केते तिवारी केते सर्भस्तरष्ट ब्राह्मन बंस में यह महापुरुस का जन्म हुआ है केते अहिस्वर्ज्या अब लोगों को पता है इन्होंने साधारन घर में जन्म ग्रहन नहीं क्या उसे समय ओप पोलीस अभी सर ते यह पो पोश्ट में अगर किसको मिल जाए पैसा किसे पाणी जैसे पार घर में पैसा दी है और पोलीस अफिसर थे यह इसलिए इनको बहुत अच्छे लिखे बड़े थे तभी इनको इतना अच्छा पोष्ट मिला था इसलिए जन्म आईस्वर सुरुत अब लोग अभी धीरे धीरे हम स्रबन करेंगे उनको ज्यान की गरिमा कितना अंको अंदर में ज्यान है इसलिए कैसे उन्हें इस ग्रंथा आती कैसे प्रकास कि हम बाद में इसको अस्रबन करेंगे। इसलिए महाराजी को आखो देखो उनको आख भी नील आख है। इसलिए जो कुंती कहती है प्रभु जिसको अंदर में ये चार गून है वो बेक्ति कभी आख भजन नहीं कर सकता है। लेकिन ये महापुरुस का अंदर में ये चार गून परिपुर्ण रूप में ये चार गून का अंदर में विद्ध मांता। लेकिन ये सब कुछ रहते हुए भी स्रीमान महापुरुस जैसे आज का दिन महापुरुका आज का दिन महापुरुका सन्यासिक का दिवास है। कि आओ महाराज गती थि आज पालन करें महाराज ने सारे अब लोगोंको पतनी ये यह पर आई थी। हमने देखा झांज एक आंग्रे जी खॉरिये इतने गोरी उनके पतनी थी और तीन तीन छोट छोटे बच्चियों को उसी अवस्था में छोड़ करके हम भारतियों को बता है जिनको बच्चों को प्रति कितने माया ममता मोह कितना होता है यह हमारा भारतियों को बता है स्त्रिया अगर सुंदरी हो अच्छा पोश्ट में किसका नौकरी हो अच्छा बंसे में किसका जन्मग्रहन हो और उसी स्थिती में कोई सब कुछ छोड़ करें माया ममता मोह को और भगवान की भक्ति में आए कितने यह कोई साधारन बाद नहीं यह स्री चैतन महाब्रहु जैसे किसी अबस्ता में महाब्रहु सन्यास लिया कोई कोई कहते हैं न हम कैसे भगवान की भक्ति करेंगे हमारा बीबी है बच्चे है पीता माता दुनियादारी महाब्रहु सोयम सिख्या दिया महाब्रहु किसी स्थिती में सन्यास लिया महाब् उसको बाद में पिताजी जगरनात मिस्रवी सदी छोड़ चुके हैं उसको बाद में घर में एक ब्रिधम आता है और पत्नी विश्णु प्रिया जैसे सुंदरिस्त्री चाथ पंदर सोल साल की स्त्री इसी स्थीति में महाब्रहु सब कुछ छोड़ करके जहां पर निर्दया हाथ में निर्दय बनकर की गंगा में छलांग लगा करें काटुवा में महाब्रहु सन्यासी ग्रहन करते हैं सिख्या देते हैं जद्र भी हमारे बहुत कुछ जीवन में करते हैं जीवन में बहुत कुछ करते हैं लेकिन जीवन का सर्भस रश्ट करते हैं अभी जो बता रह का जीवन में महाब्रहु का चरित्र में महाराजी का जीवन भी कुछ उसको साथ में मिलता जुलता रहता है महाराजी का जीवन है और उन्हेंने मंदिर में आ करें कि उन्हें एकनिष्टा जो गुरुजी को उन्हें जो सेवा की है आप लोग उन्हें सुने होंगे महाराजी स्वयम कह रहे थे मेरे अंदर में क्या कुछ गुण है उनका दन्यता जत्रपी मेरे अंदर में तो कुछ भी गुर नहीं है लेकिन संपूर्न प्रिथी भी मेरे चर्ण में जो लोग रहे है संपूर्न प्रिथी भी जो मेरे चर्ण में पुजा कर रहे है क्यों महाराजी बारबार कहते थे मेरे अंदर में जो गुरु जी की जो निश्टा है एक गुरु को प्रति जिसकी निश्टा है जस्य देवे पराबक्ती जथा देवे तथा गुरोव तसरी ते कठिता जहलता प्रकासंत महात्मन इसलिए उसकी हृदय में सारे सिध्धांत तत्तो दर्सन उसको हृदय में ही प्रकास होता है जितने भगवान में जैसे उनको निश्टा है वैसे अगर श्री गुरु जी को चर्ण में अगर वैसे निश्टा अगर किसको हो इसलिए इनको अदर में विश्वय सकर के गुरु निश्टा थी अब ये सभी ता दिती बता रही थे कैसे उन्हाने अनंग मोहन की सेवा की और उन्हाने जब सन्य श्री रख्ताय चाहतो व्ट कृव्द श्रायास को Жेंधी और संक्राइन कि घ़ानी लुअ न लमुए हमुए पतिक्षिंगा ऋम्म लिडिये अध में लीको अट कॉन वहतरे काफिका मेंanta फिस्टांग हमारे दोछिविए स्वाई महाराज हमने देखा स्री तिर्थ महाराज इनको देखा क्या सन्यासि को अंदर में क्या क्या गुण होनी चाहिए आदर स्वर रूप में सन्यासि का हम लोग ने जीवन देखा है सन्यासियों को हम कोई सन्यासि लेने का जोग्या है हम सन्यास मन्यास कोई नहीं लेगें, हमारा कोई अधिकार नहीं, लेगी जब स्री लग भक्ति प्रिज्ञान के सवुद्धोस्वाइं महाराज, जब हमारे महाराजी को पुछा, तो महराजी देखो गुरुजी का चर्ण में ये कितने सरना गती है तो महराजी कहते हैं कहते हैं गुरुदेव मैंने स्त्री को प्रती जो मेरा प्रेम माता का प्रती जो मेरी ममता बच्चों का प्रती मेरे जो सनेहा संसार का प्रति मेरा जो प्यार था ये सब कर सम मैंने आपका स्री चर्ण में मैंने समर्पण कर दिया है आप अगर मेरे को नंगे रेखना चाहते हो उसी में भी वेखुस रहूँगा अगर मेरे को लाल कबड़ा पहनाना करके अगर मेरे को सन्यास दना चाहत उसे में भी राजी है इसलिए अगर मेरे को कुछ भी ने सफेद कबड़ा कुछ भी करो आपका चर्ण में मैंने संपूर्न रूप में आपका चर्ण में सरना करती हूं इसलिए आप जैसे इछा मेरे करो देखो गुरुजी को चर्ण में इनकी कितने निष्टा और कितने भावना गुरुजी को चर्ण मिलिके दी इसलिए संपूर्ण जिवर देकर उनने अपना गुरु सेवा गिया है इसलिए महाराजी का अंदर कुछ भैसिस्ट है अभी तो भाकतलूपने बोल दिया में कुछिस कहता हूं थोड़ी बहुत गुरु जी का अंदर में जो वैसिष्ट था को उसको बर्णा करने के लिए करते गुरुजु का अंदर में विशेस वैसिष्ट है स्री महाप्रव का जो भविष्य वानि था प्रिथी विते आच्छी जटो नगरा दिग्राम सर्बत्र प्रचार है वे वलना यह महाप्रु का भविष्य वानि है प्रिथी में जितने नगर ग्राम है एक दिन ऐसे सुखी हया लोकमर गाईवे के किर्फी संपुर्ण विश्व एक बार कृष्ण प्रे में उन्माद हो करके और स्री भक्तिमुन ठापुर का जो भविष्य वानि था एक दिनी काले और गोरे लोग एकत्रित हो करके निताई गौरु प्रह्मानंदे हरी हरी बोल यह सब के सब सब्सक्राइब को एक साथ में हरी इन तन करेंगे यह महा प्रहु की इच्छा है क्यों हमारे गुरुушка वरनका भी इच्छा है करते जद्य भी सब्सक्राइब हो की हिसे इक हको चर्माने कर्दाएक करानी को कैसे सार्थ हर किया उन्हें संपूर्ण बिश्व को मुझे लगत्ता है अभित्तक किसी प्रचारक ने इतना भ्रमना नहीं किया संपूर्ण पृति शोडदुना पंदरवान हैं अ को इसे कोई राम नहीं खेते गौरोपुर्णिवा को बाद में प्रिथीवी का एक तरफ और नवद्दी परिख्वा को बाद में प्रिथीवी का एक तरफ संपुर्ण रूप में संपुर्ण प्रिथीवी को स्वाई महाराज गए प्रचार करने के लिए लेकिन इसलों महारा हमारी गुरुजी जितने प्रचार पृतिव में किये जितने पृतिव को उन्हें प्रइभर्मन किया है उतना कही किसी प्रचार कने अभी तक उसने कही प्रचार नहीं किया इसलिए महाप्रभु का जो भाविश्व बाड़ी था इसलिए महाराजी संपुर्न महाप्रभु को इच्छा गो उन्हें संपुर्न पृधि में उन्हें प्रचारप्रसार की आई कि यह महाराजी को अंदर में एक विश्य से वरिश्ष्ट रता है इसलिए आप लोग नवदी परिक्मा और स्री ब्रच मंदल परिक्मा में देखो ऐसे कोई राष्टर नहीं ऐसे कोई स्थान नहीं जहां के लोग नवदी परिक्मा और स्री ब्रच मंदल परिक्मा में ऐसे कोई देश का लोग नहीं जो महाराजी को साथ परिक्मा नहीं किये हो संपूर दुनिया के लोग उसमें आकर के परिक्मा करते थे ये एक महाराजी में वैसेश्ट है महापरभू की इच्छा गुपरी की इनकी दूसरी जो वैसिष्ट रता है नहीं, मह राजी की दुसरी जो बईसिष्ट रता है छ simplesmente महारजी की चाहित्न है जगत में आने का उसमें दो कारण बताया करते एक कारण है करते रसी की सेखर कृष्णा परम करूँ इसलिए महाप्रभू रसी की सेखर होने का नाते करते उन्होंने रसा स्वादन करने के लिए उन्होंने जगते में आई रसी की सेखर होने का नाते जो परम करुण है महाप्रभू परम करुण होने का नाते करते राग भक्ति मार्गों के करिते प्रचारन उनने राग भक्ति मार्गों को जगत में प्रचार करने के लिए आए इसलिए जो राग भक्ति को प्रचार करने के लिए आए इसलिए नर्तम दाष्ठा गुरु कहते ह करने के लिए इसलिए श्री नर्तम दाश्टागुरु कहते हैं कि श्री चैतन्य मनभिष्टम स्थापितम जेनभुतले स्वयम रूपह कदामज्यम ददादिसो पदांतिकम के तो महाप्रभु का अभिष्ट को किसी ने पुर्ण किया है के श्री रुपगो स्वामी ने महाप्रभु का अभिष्ट जान करके महाप्रभु जैसे प्रयाग में उनका हरिदय में सारे तत्तों को स्पूर्ति कराया और जगर्नात पूरी में अलग-अलग समय पर अलग अलग ग्रंथ हो रूप में उआने जगत में प्रसारित-प्रसारित गिया। उसी रुपानुगा मारगों को विधान का राकर के श्रीम घ्रीजिव को स्वामी प्रक्राट को उसको बाद में पुनह केद श्री नरतमास्यामानन्द और उस्री निवास। बाद में स्री विसुना चक्रवट ठाकुर आ करेके दिस्तियो रूपगोस्वावी रूप में उन्हें सारे ग्रम्तों को नहीं रचना की। उसी चीज को फिर सिल्भ भक्तिमनो ठाकुर ने आ करेके भक्तिमनो ठाकुर का जो किर्तन है कहते हैं जेजन सेजन भजे आमित राधी का पक्ष पातिसाता कभू नाहीं हेरित देखता की। सिल्भ भक्तिमनो ठाकुर कहते हैं कमल मंजरी रूप में भले ही जो जिसको जिसको भजन करें। लेकिन मैं तो हर समेशरी राधारानी के पक्षे में रहने वाली हूं। और उसी चीज को भक्तिवन ठागुर ने जो सब्तव गश्वामी रूप में भक्तिधारा को जो रख्या किया उसको स्रिलाप प्रहुपाद ने आकर रेके पुना वो चीज को उन्हें प्रकासित किया इसलिए प्रहुपाद बरंबर कहते हैं हम तो रुपो गश्वामी की चर्ण की एक धूल बनना ही हमारे जीवन का ये लख्या है यह चीज को सिलब प्रहुपाद ने फिर उसी धारा को हमारे भक्ति प्रग्यानी स्रिलाप केश्व गश्वामी महाराज ने एक पिसिस्टक नाम रख दिया ग rhythm सभीति उन्हें नाम रखाए इसलिए साधारोन लोग तोचते हैं एक सान्यासी का नाम भक्ति वैदान्थ तो अपना समिति का नाम भी रख दिया गोड ये बेदांत समिति ये क्या बेदांत बेदांत बुपर में स्री संक्राचार्चेक भासाई तो मायवादियों का ग्रंथ है लेकिन हमारे भक्ति प्रग्यान के सब गुस्वाई महाराज एक विशेश रुपा नुगत्त को उन्हे कि आये ये बिदांत का मतलब ये मया नेश्वाधियों का ग्रंथ नहीं ये वेदांस वेदग अंत है यह जो बेद का अंत क्या है अर्थयम ब्रह्म सुत्राना इसलिए ब्रह्म सुत्रा का जो अर्थ यह भागवत है सर्वब वेदांत इतिहासा नाम सार सार समुधृत क्यों समस्त वेदांत का जो सार सार क्यों यह स्रीमाद भागवत है इसलिए जो निगम कलबतरुर गलितम फल यह बेदुर्पी कलबप अगे जो पल ऑओध है खाठ भागवत में सार क्या है व्यक्यißt राश भागवत स्छुपान का माना गया लबॉदियों के इसे में नोब गोपियोंकी नहीं नुटूर स्वाइं महाराज उन्होंने जो ठाकुरुजी भाहर मंदिर में सब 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 सबसपें राधा कृष्टन महापरुषब सब सबसपें क्योंकि हर गवडिय बत्रम हर जगा में क्रिश्चन को ताले रंक यहां पर रुपा नुगत की या स्याम सुन्दर भी जिसके लिए स्याम सुन्दर इमिलत लामें जिसको बरहा पुराण इसको सपन बिलास अमृत से उध्रित करते हुए प्रत तत्वाश्टक को लिखा जहां परस्री स्याम सुन्दर राधाराणी के चिंता करते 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 एकदम सफेद गौरवर्न धारन करते हैं इसलिए ये तीन बिग्रह नहीं एक उन्नत उज्जोल रस के प्रतिभाविता बिग्रह ये तीनों हैं देखो उसे चीज को स्री लब हमारे महराज जी को पता नहीं देते हैं भले तुम जितने बड़े-बड़े विद्वान कीम नहीं हो ये ब्रजवासी लोग किसी कोई पता देने वाले नहीं लेकिन हमारे महराजी को जो जुगाचार्जय को उपाधी दिया गया है जुगाचार्जय को उपाधी बड़े-बड़े विद्वा लिटा सखी को स्थान पर नारायन भट्ट है जो कि ब्रज के उन्हें बहुत कुछ संब्रद किया है और श्री ब्रदय प्रहु का स्थान है वहां पर सारे ब्रजवासियों ने मील करें के हमारे गुरुपाद बद्म को ये जुगाचार्ज का उपाधी इन लोग ने प्रदान किया है इसलिए स्री महाराजी को अंदर में इस रुपानुगत्व महाप्रभु जगत में जो राग भक्ति निर्ज्यास कर ये चीज को जो देने के लिए महाप्रभु आये थे हमारे महाराजी को अंदर में वो चीज देखने को मिलता है इसलिए महाराजी के जितने सारे भ स्याम शुन्दर स्वाधिन भत्री का अनुकुल नायक जहाँ पर स्याम सुन्दर संपुर्न रूप में राधाराणी की संपुर्न अधिनता बन करके जहां परस्मर गरल खंड़नम ममस्रियसी मंड़नम दहीपत पल्लव मुदारों अपना हृदय को महाराजी ने रूप सुनातने गौडियमठ में स्री स्यामराणी को देख करें जो रूप सनातन में जो रूप सुनातनी स्वामि का Τिती है उन्हें तीन दिन तक हमारा भट्टी जी आते हैं जिसमें महाराजी विशेश जो रुपानुगत्व हम लोग है और जिस रुपानुगत्व के लिए जद्धे भी दुसरे दुसरे संप्रदाय में राधा कृष्ण की भजन करते हैं हम भी राधा कृष्ण को भजन करते हैं बल्लावुकुली करते हैं दूसरे धिम्पार के संपरदा में हम भी राधा कृष्ण को भगती करते हैं लेकिन हमारी राधा कृष्ण को भगती और दूसरे संपरदा के राधा कृष्ण को भगती में क्या फरक है केत फारक ये है हम लोग नोग है, रुपग अस्वामी की आनुगत्य में बल्ल क्यों उसमें बिसित्वत्त्त है जहां प्राण प्रिष्ट सकी कुलादबी केल असंच की भुमित्का, जहां प्रिया प्रियत्तम जब निकुझय में बिलास करते हैं, वहां पर चोहिज दो अरे कृष्ट। कर यहां दिभहाव पृष्ट। यां नियुत कृष्टुप श्री Student कम विए फिकंगो रिव्द मुखवन्ध में जो अपना भाग को महाराजी वहाँ पर अभीप्ति किया इसलिए महाराजी इसने प्रश्न किया था बहुत चुपा करें रखने के लिए लेकिन आप तो यह चीजी को संपुर्ण उद्गाट करके डाइरेक्ट समको बोली देते हैं सब बोल देते यह चीजी को डाइरेक्ट ए सभी को सामने क्यों बोलते हो आपने यह रसा गो महाराजी जे उतने गनतालिक है रसा ग mov उलाज पर पर प्रश्न किया not तो महराजी वहाँ पर उतर देते हैं, कहते देखो, कृष्णतास कभिराज गोस्वामी चैतन चरिता मिरतमी लिखा है, कहा देखो, इस जो बस्तु अत्यन्त अत्यन्त गहरी बस्तु है, यह सभी का समझने का बाहर का बस्तु, यह चीज़ को सभी समझ नहीं सकते हैं, लेकिन अगर यह चीज़ को हम प्रकास नहीं करेंगे, लेकिन यह चीज़ लुप तो हो जाएगा, जगत में लोग को पता ही नहीं चलेगा, अगर कोई लाग लाग व्यक्ति में, अगर कोई एक बिरल व्यक्ति को अगर उसमें लोग हो जाए, रागमई भक्ति, ब्रज भक्ति में यही सार्थकता है, इसलिए कृष्णदास के विराजी गुस्वान में वहां कहते हैं, मैं यह चाहता हूँ जो अरस की बेक्ती, जिसको अधिकार नहीं, अगर यह ग्रहनत को नहीं पड़े, उसमें कल्यार है, उसमें मंगल है, इसलिए महाराजी ने कहा, अगर इसको हम प्रक अगर नचरी, वह आये थे क्यों, महाप्रभु जो चीज दिया, उसी चीज को, लेकिन प्रहुपाद कहते हैं, मैं जिस चीज को देने के लिए आये था, कि अबल मैं जंगल काटते-काटते मेरा समय चला गया, मैं यह जो चीज को दू, किसको दू, यह चीज को ग्रहन कोन क करें, किवल मैंने जंगल काटते-काटते-काटते-काटते, पुरा समय हमारा चला गया, मैं चीज को, लेकिन प्रहुपाद ने अपना बस्तिरिता, अपना भावना, अपना गरंध रूप में, कही-कही यह अपना भाव को उनने अभिवेक्ति किया है, प्रहुपाद ने, इसलिए हमारे महाराजी को अंदर में महाप्रभु जैनन दो कारणら owałे शाओ माध है यह इक कारणर महाराजी को अंदर अंदर में ये तीन मिर्दंग संपूर्ण रूप में स्पष्ट रूप में दिखता हैं महाराजी को जो गला जो सुन्दर गाते थे महाराजी कुछ कैसे डिये नमामी स्वराम जो मतुरा के सब पुरण लोग यहां बड़ता वैठे हुए हो महाराजी का गला कितना सुलील हैं महाराजी का के संदर महाराजQué कंटरमा जो जो महाराजी करते थीनो नमदमाट्रों जो किरतन किया इतने जैसे होσιहां महाराजी का कंट कितने जो शुलील का महाराजिको कर्सोर कंट कितने बढ़र कंटर महाराजी संदर, यीघा Curso, जो ग Laboratory मृतव- Souls दूदर भी प्रिषाद मृतित बताई ग्रंथों को जीसे सब्द ठोड़ी दुर्टों के मिर्दंका सब्द जाता है लेगी ये ग्रंथ इसलिए श्री भक्ति बिलास्तित्यट को स्वाही महाराज और स्री शौति महाराज मेरे गुरुदेव के लिए बताए मेरे गुरुदेव ने बहु विरेजितम कल्मस sialam ऊहां पर बताया भूरीदा जना लगत्में सबसे बड़े दात्था कहूं करें कि बहुत तरबता को लिक्ति र मति नहीं किस सबसे बड़ा दान जना सबसे नहीं कुछ नहीं जो एहां जो बड़ा दान करते प्रुप्ता को लेकिन जो स्थाय रूप में जो प्रकास करके जाते हैं यह ग्रंथ जहां पर एक ग्रंथ पहूंची जाए जैसी में जिसी प्रदेस में ग्रंथ अगर किसको पास में पहुंचि गया उसका भीडल लिया उसका जीवन परिवडरतम हो जाता है ग्रंथ साक्याद रूप में भक्तों का संग भगवत प्रतान करने वाले हें इसलिए ब्रियाद टीयोट में महारासजी इतना बड़ा अबधान है जो हम बंडा नहीं कर सकते हैं लगता हिएं हमारे महाराजrows जितने ग्रंथ प्रकासित किया है अब केवल हिंदी नहीं, बंगला नहीं, केवल इंगलिस नहीं, फ्रांस, जर्मानिक पता नहीं, सारा प्रिथिवी की भासा में महाराज जो घंत्र प्रकासित किया है, जो अध्भूत अबदान है, महाराज तीन बजे दियोकरिश्ण याबर बैठा हुआ पता है, पुरंदर जितने मूल ग्रंथों को मैं चाहता हूं प्रकास करके ये ग्रंथों को जाओं, महाराजी तीने परिश्रम किया ग्रंथों को उपर में, जो सुचने का बहार है, संपुर्ण प्रिथिविक लोग को बिजी बना कर रखे ते महाराजी, और अभी तक भी महाराज और दस साल जगत में रहते संपूर्ण सारी ग्रंथों को भी विदान शुत्र को तीन खन प्रकासित करें किया, बेन्यों गीत, इसलिए ग्रंथों में महाराजी जो ग्रंथों किया है, जैसे सिख्यास्टक, मन सिख्या, उपदे सामिर्थों, बिल्दू, किरान, कणा, रायरामान, बिल्दू, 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 अध्भूत है, बेढु गीत को देखो, क्या अध्भूत बेढु गीत में महाराज ने लिखे हैं। में जब वहां पर बोला सब देख देख आश्चर्च हो रहे थे वह इस बात आपको कहां से मिला हम ने भी बात सुनी नहीं इतने सुंदर सुंदर महाराजी ने यह ब्रहत मृदंग उपर महाराज का जो अबदान है जित्तिने हम का सके सामजों इसतना कमी है महाराजी के ग्रंध भागवत से जितने कल्यान है कि भक्त भागवत से चादा कल्यान है इसलिए महाराजी एक जीवान का प्रिदंग बन करें संपूर्न पृधिं में परजटन करते हुए महाप्रव का बाणी को जो उन्हें प्रचार और प्रसार किया है यह महाराजी के लिए अदर में और एक वैसिष्ट है इनका अदर में सिरी जीव गोस्त जीव गोस्त आपका लखन देखन को मिलता है इसलिए कभी-कभी यहां के पंडित लोग जो जन्मा श्रित्मार जानते हैं जन्माश्ण में को बाद में महाराजी यहां पर सारी विद्वावत को एकतित करत अधिन जो भी से महाराज रखते थे कोई साधारन भी से नहीं बहुत हाई भाई भी इसे रखते थे इसमें आप तो समय थे कई बल्ला आजके प्रहे जनों क्यों भागवत में बताया अंतीम में यहां पर तक इसका मतलब स्थाफन गरे ब्रह्मा यहां प्रहे नहीं उसी का पास्तव अर्थ किया है जन्माद से जयता है कभी निगम कल्पतरूर कभी धर्म प्रजीद कईदव अत्रों कहीं कहीं भागवत का गंभीर गंभीर विशे को इसलिए लगता है जीव को स्वामी को माना गया यह हमारे संप्रताय का तत्वाचार्जिया है सिद्धांद का आ प्रिक निगट हो गए आप इतना बढ़िया बढ़िया भिशेय को कहीं से रखते हो कहां से चुन-चुन कर रखते हो हाँ इसलिए महराजी करें सिर्ग जीव गोस्वामी करें पासमें तीन वेक्ति आए एक नगरतम एक स्यामानद और एक स्री निवास करें को जीव को सुन दांत तत्वतरसण पढ़ाया और ये तीनों नहीं संपूर्न जगत में, एक बंगाल में, एक उरिषामे और एक आसामें, ये तीनों को तीन इसामें उन्हें भेजा, भेज करके महाप्रभु की बाई को उन्हें प्रचार प्रशार काराया, लेकिन उन्हें कोई सिस्चा नही मिलता है इसलिए प्रहुपाद ने भागवत परउंपरा को रखा जह खिया दिया हैं ऑब जो लोगो संपूर्ण पृधिव में प्रचार कर रहे हैं जीम को पास में तीनों आए, उसी तरह महराजी को पास में भी इनकी इतिने भावना, जो सोच नहीं सकते, इनका अंदर में आपना पढ़ाय कोची नहीं था इनके अंदर में। इसका सिष्ष्ष जितना जोलाए जगड़ा ना, इस рокोइ पास में पास में। लेकिन इन लोकोने महराज को अंदर में जो विशेस बसतु थी जिसको अंदर में हृता है ये मेरा तेरा-तेरा करता रहता है लेकिन उदार चरित मनातु बस धाईव खोट भगम जिनका हृता है उदार है समकुर्ण पृधिव को अपना कुटुम मानते हैं कि तो महराज को अंदर में जो महा भागवत का लखणे सर्व भुतेश पसेद भागवत ये महराज को अंदर में चाजोले प्रमा हम लोग ने महाराज का निकट में रागव एक चीज़ पते खाओ माहराज का अंदर में इस चीछ एकदम नहीं था ये सिश्व उसका उसका एकदम नहीं था कि कोई भी महाराज के चरेणि में आ जाए कि बहुत माहराज कोपास में रहे गुूरुदेव अपना संतान जयाई से उसको लाल न पालनों गुूरुदेव महाराज को ने किया है ड़िछ देखो MINहाराज को पास में सारे कोडिय संपरता की इसे भ्क्ति स्रि लहां किस का सृ प्रवावना नहीं थी यह उसका सिस्य उसका सिसोनुका था हम सबके सब महाप्रों के एक परिवार के हैं एक परिवार के हम कई दूसरे परिवार के नहीं इसलिए महाराजी को पास में किसी गोडिय मठ से कोई भी महाराज को पास में आए तो अपना मट जैसे मट लोग को भेज दिया कि पूरादर समको भेज जाओ क्या हमारा हो रहे हुआ प्रते को हमारा संप्रताय का है इतने महानता इसले जग्यस और प्रभु गुवित महाराग को कहते थे हमारे गुरु भाई मुझे जो मदब नहीं करते हैं जब हम महाराजी को पास में जाते हैं जैसे अपना गुरुदेगों को पास में आगे अपना बैश्टी को पास में आगे इतने महाराजी रिदय से उनने और जो संप्रताय का रख्या है महाराजी जो प्रवंध प्रशकम प्रवंदभी प्रभंद् liquid अभूत रोगो दिए और कोई गुरुप रम्पट फीलों ऐसे कुछ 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 लोग उल्टा बुल्टा बोल रहे थे महराजी प्रवध पंचे कम जहां बर पांच प्रवध लिखा क्या उन्हें उसको अंदर में दिया है सारे दुसरे दुसरे संप्रताइक तल्का मच गिया उस समय वो ग्रंथों को बढ़ा पढ़ करेके आई आजाने उसे बोल रहे हुए हुए वहत ब्रा मिटिंग बुलाएं मिटिंग बुला है करें कि अपका नाम लेकर बुलेई वर्दावन के प्रसीद ब्रतियों का उत आमां लेकर क इतना बर्ला आप कुछ बोलते नहीं क्यूं उन्हेने जो महाराज ने जो प्रकासित किया था ग्रंथ का सो प्रमान दे कर कि हमारे महाप्रहु सोयम के से गौरी की बस्तर, रामानुजी मध्य विश्णु सामी के से गौरी की बस्तर, महाप्रहु रहते समयनु का नौ सन्यासिते, सब के सब गौरी की बस्तर धारने किये इसलिए ग्रंथ ब्रकासने में भी महाराजी की बहुत बहुत एग अवदान रहा और कहते महाराजी के अंदर में तिसरी चीज विशेस है जो परिक्रमा है कोवर्यमंटल और ब्रज्यमंटल की जो परिक्रमा ये महाराजी के अंदर विशेस बस्त हुए ये परिकमा सरवप्रत्म का मायावर्णी की जो परिकमा महाप्रणी ने सरवप्रत्म प्रारव्व किया आपना भकत लोग जीसितानांद ब्रभु अध्वित अचाहARज्य श्री वास पंडित और कुछ भकतों क сок 얌ने गरude के परिकमा महाप्रणी सरवप्रत्म कि आदा वह परिख्मा धिरे धिरे बाद में हड़े दित्यानांद पुछीव गोस्वामी परिख्मा बढ़ते छिक्रीलप प्रखुपाद ने बाध में कि प्रिख्मा यह युचत माराज किया है। हुआ भी कही है। cosa酷व कि fand uparde relevant भवत फिर अबने को नवेड is लेकिन। लोफ बाद में हमारे महाराज। जो परिक्मा किया है। यश्मार्य को dow reclookusi पिरिख में इस समय आवों को पता है लगताइण परिखिभ में जितने सारे बार्वभा किया फ्रेजे में प्रृषी परिक्मा प्रृषी असे नम स्बस् agua को सब जाते हैं आप लोग को पताईं किंहें लोग हज्ञार जिसे ने नदी का पाण मधिव्यार लोग देखते रहते हैं यह इकना लोग आए गई कहां से महाँ sweep का जो भवी सभाड़ी था समपुर्ण प्रिथिव का लोग एक समय समके सब निताई गौवरु प्रेमानंद हरी हरी बोलत गलते सब के सब देखने पर लगता है सचमूस से कहां से ही उमड़ आए इसलिए समझे महाराज जी ने जो गौवर मंदल परिकमा उन्हेंने किया है प महाराज जी जब वहां पर बैठते हैं जब वहां के सब के सब लोग आगर बैठते इतने लोग जो सोच नहीं सकते हैं यह महाराज ने यह परिकमा की जो इतने बड़े विशालता उन्हें परिकमा किये इसलिए महाराजी को अंदर में इतने गून इतने गून मैं तो दिन चार दिन से महाराजी कता सुना रहा था इसलिए इतने महाराजी कथा महाराजी को पास में रहते हुए और ये मठ में रहते हुए जब हमें पहले आया महाराजी ब्रियात भागा पता में तो कथा यहां करते थे क्या हम बताए उसे समय यह मठ का क्या परिवेसे था इमादह माराज बीजों की सब थे जैसे अगस्त रिशीका जैसे आस्रव का परिवेश जैसे अगस्त रिशीका आस्रव में जैसे राम जटर आखर के देखा कईसे वहां पर साब और नेूल के से चुम रहे हैं देखा काई सेर और हिरण, तुसको जंगे पर हिरण सीर रख करके सो रहा है वहाँ पर जो खादे को झो संबन्ध है आए वहाँ गुशान सेर भूल जाते थे महाराज यहां रहते समय जब यहां भजन करते थे हरीकदा करते थे दिन में 3-3 बार हरीकता कोई गुश्वान का तिटी आ जाये महाराज 4-4 बार बैट कर यहां पर हरीकता करते थे महाराजी का जो भजन है एक लाग हरीनाम किये बगर महाराज जलग रहन नहीं करते थे पुरा एक लाग हरीनाम करके प्रेमान दबुरुस्या मेरा तो महाराज गहते थे पहले एक लाग हरी नाम करो फिर महाराजी कुछ पईशा थे पहले वजार बजार में आए और कुछ करने के लिए नहीं आये इसलिए महाराजी तीन में दो लाग घरी नाम करना, गरंथ प्रकास करना, सारे माठ को देखना और उनका अंदर में जो कंट्रोल करने का जो सक्ती एक अध्भूत था महाराजी का अंदर में आप लोगो को बता है जब महाराज सिंघासने में बैठते थे कहीं एक बक्ता मिलना कठी न daar लेकिने महाराजी के क्रिपास है महाराजी उत्तिने अच्छ अच्छ बक्ता बनाए इतने महाराजी को पास में किसको सुजब नहीं बोलता हरिकता बोलने के लिए, सब स्वस्तिक कब गुरुजी हम थोड़ा इंकिति करे, हम थड़ा कथा सुनाए, महाराजी इतने हरिकता गुरुजी ने सिखाए, हर बेक्ती को हुनाने जो क्यापासिटी, सिखाने का जो धांग है, अद्भूत है, जो ब पुरम का महाराजी के महीमा है, जिसको हम कaa है नहीं सकते हैं, हम लोग समझो बड़े भधाग्यवान हम लोग है, हैसे स्रीमाराजी को स्रीचरण में हम लोग आए, हम सवस्तिक जन्मस जन्मान तरे, हैसे हम महार्गूरु जी हमे प्राप्त ओ lei, जिनके आजन्योगत्यं मे मुझे जितनी प्रेम करते हैं। सद और इसको गुरु इतनी प्यार करते हैं। मुहारत कि तर ये खुंड़ता। जो है योड डाऊ. बम वाये को अशेल है। जो को इसद आई, गुरुजी, मुझे जटना प्यार करते हैं। सद और दुनिया में किसी को इतना प्यार नहीं करता। सब को पूछ Demo Raveni टॉटे, एक सुधा गुरू का अंदर हमी आसे बावना 지 men होता है। इस सब का अंदर नहीं आपना है। गुर्दय उसकतも जिद्याठ मेरेको पेआर करते निए इसलिए महाराजी तो हमपुरत महीवा, हम एही पर गुरुजी को चर्ण में पुस्पांजली प्रदान करते हैं। गुरुजर हम लोग अपर मिट्री पाजिडांगें बश्रेश। भाइचा गुरुद्र गुष्पांगें बश्रेश। अभी हमारे मद्द में परमपुईय स्री स्री अच्छतलाल भट्ट जी चौंपस्तित हुए है जो कि हमारे मद्द में विराज मन गुरुजी के चवड़ों में कुछ पंजले रूप में कुछ भाब बैक्त करें रसांद पुरु ने जो अपर्व विचारों को और भवनाओं को बैक्त किया है हमारे प्रमपुईय स्री भट्ट विरांतर सिधर मुहराची हम इसमें क्या करें इस्या प्रसादा भगवत प्रसादह यस्या प्रसादान नगतिक कोतों की ध्यायन स्मरंत अस्य शस्ते संध्यम् बंदी गुरु श्री चर्णार इविवां मैं ज्यादा समय ने लूँगा वंदे कृष्टु पदार विंद युगलं यस्मिन कुरंगी ध्युरुशां वक्षो यप्रणी क्रते बिलसतिस्द्धों रागस्वतह काश्मीरं तलिशोणिमों परितने कस्तूरिकां नीरिमां श्री खन्नम नक्चंद्र कांति लहरी निर्वयाज मातमिवते आगदानस्त्रामदंतै दम्याचे फोनपोनः श्री मद्रूप पदाम होजिफुदिस्याम जन्म जन्म नी वांचाकल्द पर्ध्यष्च करपासंद भ्येवच पततानाम पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो श्री महराज्जी के श्री चर्णावरुन्द में कोट कोट पनत तूर्वक अपनी वानी को यहां पवित्र करने के लिए मैं उपस्थित हूँ मंच पर गराजमान महाराजी वर्ग यति मंदली वैष्ण मंदली मात्र मंदली श्री युगाचारिय महाप्रभु के रूपानुग संप्रदाय और रूपानुग उपासना पध्धिती को साहजी रूप में ही प्रताश्व करने वादे श्री महाराजी के अंतर्धान के समाराधन में यहां अपनी वानी को प्रुक्त करते हुए एक और हम कहीं भावुक हो रहे हैं। वहां उनके पावन अवदानों का इस्तमर्ण करते हुए अत्यधिक उल्लसित भी हैं। और मैंने देखा शिदर महरज जब बोल लए थे तो जैसे बोलना प्रार्म करेंगे तो बस बोलते ही जाएंगे। महराज जी के एतने गुण हैं कि जो बोलना प्रार्म करेंगा उसके हुड़य में ऐसी लहर उठेंगे कि वहां बोलते ही चला जाएगे। श्रीवन महाप्रभु ने अनार्पित स्वभक्त श्री प्रदान की। ऑफक्रदान किया। प시면 में भक्ति प्रदान की। बड़े लोग के साथने प्रदान की। मुक्ति ददाति करेंगे। मुक्ति देती हैं भक्ति नहीं देते हैं। कि मस्युन महारज भी कह रहे थे परंत उश्रिमन महाप्रभु ने भक्ति श्री दी यह श्री क्या है कि श्री है मंजिरी भाव मई सेवा भक्ति तो वे भक्त गीता के रूप में भी प्रणान करते रहे बेहन सविता कह रही थी तो भक्ति तो वे गीता के रूप में भी प्रणान करते रहे भक्ति का प्रत्पादन उन्होंने अन्य अन्य सभी शास्त्रों में किया भक्ति में ना कोई शास्त्र है ही नहीं और श्रीमत भागवत का तो कहना ही क्या प्रत्प भक्ति श्री प्रणान करने के लिए श्रीमत भागवत के उस पूरे नेकतर को श्रीमत भागवत के उस अम्रत को प्रणान करने के लिए श्रीमत महाप्रभु ने अपने परिकर को आधिश्ति किया श्री कहिं श्री राधा गोन्देवी की सेवा करते हुए बिराजमान यहां जो मंजरी भाव है वो मंजरी भाव सखीस्त ने हाधिका जो कृष्ण परकर है उस कृष्ण परकर के साथ में कहीं जुड़ा पुआ है जहें श्रावि तो श्री तो ये जो मंजरी भाव है वहाँ कुछ अब्भुत है श्री कृष्ण के परकर में तीन परकार की सखीया है एक सखी है कृष्ण इसने हाधिका जो श्री किशोरी जुकिया पेक्षा शामसुंदर से ज़्यादा इसने रखती परंत वे हमारी कभी भी कि अनुकारिय नहीं हो सकती जा दूसरे परकार की सखीया है जो समस ने हाँ है जैसे श्रीश लगता विशाखा प्रिये सखी ou प्रिये नर्म सखी जे शामसंदर की अफे प्रिया जी इन दोनों में समान इसनेे रखती है पंत समान इसने रखने पर भी यह दित तराजू में तोला जाए तो उच्छल निल्मणी में शिर्वु गोस्वाइब पार मुपन कर रहे हैं कि थोड़ा सा पढला शी किशोरी जी की ओर जुका हुआ रहेगा किशोरी जी के ऊपर पक्षपात उन समस्ने हाओं का भी कहीं अधिक होगा तीसरी प्रकार की जो सखी है वे हैं सखी इस देहा देका अर्थाक शामसंदर और किश्री लाल जी इन दोनों के बीच में किस्से पृति की जाए यदि यह विचार किया जाए तो वे इस पश्टूर की रूप से कहेंगी कि हम तो श्री किशोरीरी की दासी है संब्साव कर ho Θत्री और रूप ऊस्वामि के आनुगत्त हम गहां करते हुए जो प्राह सखी और प्रीशकी रहें यह सखी स्थे हाधिका है श्री राधिका में इसने इकी अधिक्ता है और इनकी आनुवत्ति को ग्रहा करें के जो विराईमान होंगे उनको श्रीमन महाप्रवु ने किरपा करें के स्वभक्ति श्री पुर्दान किया अर्थात यह मंजरी भाव पुर्दान किया यह जो मंजरी भाव है वो सखी स्थे हाधिका सखीयों का सहे श्री महाराज यह आज हमारे बीच में प्रकट रूप से नहीं है पांत श्री रूप गुसामपाद में हमको कहीं भैरे धारन करने के लिए एक रास्ता दिया है और वो रास्ता यह दिया है कि कृष्णे यसी गिरितम मन साथ दिरिये कि जिसकी जिवभा के उपर कृष्ण बिराजमान है उसका मन के द्वारा आदर किया जाएगा पांत ससंग नहीं किया जाएगा दीक्षास्ति चेट प्रनतभिष्च भजनतमीशम यदि वह वैश्णवी दीक्षा ग्रहन करते हुए है और प्रभू का भजन भी कर रहा है तो उसकी सेवाभी की जाएगी जिसके जभात वंकर किष्ण नाम है उसका उसको प्रॉड़ाम किया जाएगा जो दीक्षित होकर के विराजमान हैं और किष्ण सेवा करने वाले हैं उनकी यथा साथ दिये मनवानी कर्म इनके द्वारा सेवा करते हुए भी विराजमान हुआ जाएगा परंतियत ससंग करने की बात है तो ससंग किया जाएगा कौन का बुलिजिन के हृदय में उस भाव को धारण करके सेवा करने की प्रभृत्ति विद्धिमान है तो दिक्षास्तित प्रणतिविष्य भजनतिमीशं सत्सेवया भजन विध्य मनन्य मन्य नंदाद शून लग्धिया उनके साथ में अभीष्यत संग को प्राप्राइब